दोस्तों क्या आप लोगों को पता है कि दुनिया की सबसे पोपिलर और सबसे डरावनी मूवी दा एक्जोर्सिष्ट जो 1973 में आई थी वो मूवी एक रियल इंसिडेंट में बेस है आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी इंसिडेंट के बारे में बात करेंगे जो उस मूवी से काफी मिलते जुलते हैं ये बात काफी साल पहले की है फ्री फायर वल्ड में रहने वाला 18 साल का एडम बरमूडा शहर से काफी दूर अपनी एक आंटी के घर पे रहता था उसकी आंटी पैरानोर्मल एक्टिविटीज एंग डार्क श्टडी की प्रोफेसर थी उसकी आंटी उन लोगों की मदद करती थी जिनके चाहने वाले अब इस दुनिया में नहीं है एडम के पेरेंट्स नहीं थे एक पेपर पे एक मंतर लिखके दिया उस पेपर के ऊपर ऐसा मंतर लिखा हुआ था जिसका इस्तिमाल करके हम लोग दूसरी दुनिया से बात कर सकते हैं एडम उस मंतर को बोलने की प्रैक्टिस हमेशा करता रहता था और अपने पेरेंट से बात करने की कोशिश करता रहता था लेकिन इस पीच एडम का बरताव काफी बदलने लगा था वो काफी चिड़चिड़ा सा हो गया था लेकिन कुछी दिनों में कुछ ऐसा हुआ जिसकी वज़ा से एडम बिल्कुश सहम गया था उसकी आंटी की अचानक देथ हो गई थी अपनी आंटी की देथ के बाद एडम हमेशा उस मंतर को बोलने की प्रैक्टिस करता रहता था क्यूकि वो अपनी आंटी से बहुत ज़ादा प्यार किया करता था और वो अपनी आंटी को वापस बुलाना चाहता था दीरे दीरे एडम पागल सा हो गया था उसको घर की दिवारों में से खटखटाने के वाज आती थी कभी उससे ऐसा लगता था जैसे कि उसकी आंटी उसे पुकार रही है तो कभी उससे लगता था कि वो उससे लड़ रही है कभी उसे एक ओरत की रोनी की अवाज आती थी तो कभी उसे उसी ओरत के हसनी की अवाज आती थी एडम के बाकी के परिवार के सदस्यें ये सब अब्जर्व कर रहे थे उन्होंने देखा कि एडम बहुत ही जादा कुछ सेल हो गया है एक बार घर के सदस्यों ने देखा कि एडम बहुत ही अजीब तरीके से बिहेव कर रहा था जैसे कि किसी जादूई शक्तियों ने उसे घेड लिया हूँ सभी एडम की हालत देखके बहुत ही जादा गबराय हुए थे लेकिन एक शाम कुछ ऐसा हुआ जिसने इस गबराहट को रोंग्टे खड़े कर देने वाली हालत में बदल दिया उस शाम घर पर एडम के सिवाई कोई भी नहीं था एडम वो मंत्र पढ़के अपनी आंटी को बुलाने की कोशिश कर रहा था कुछ देर तक तो कुछ भी नहीं हुआ लेकिन फिर पूरे घर की खिड़ किया और गेट अजीब तरीके से खुलने लगे एडम का सर घूमने लगा और फिर एडम ने देखा कि दो काले साहे उसके कमरे में चक्कर लगा रहे हैं साथ ही साथ उसकी कमरे की लाइट्स बहुत जल्दी जल्दी ओन ओफो रही थी एडम बहुत जादा डर गया और वो घापकर अपनी आंटी के रूम में चला गया पर जैसे ही एडम ने रूम में एंटर किया वो एक अलग डैमेंशन में चला गया वो एक ऐसे रूम में सुन्दर सी लड़की खड़ी हुई है गबराय हुए एडम ने उस लड़की को वाज लगाई पर वो कुछ बोली ही नहीं कि तब ही वो औरत पलती और वो अचानक से अपने बैयानक रूब में आ गई और वो वहां से हिल भी नहीं पा रहा था जैसे कि वो किसी के वश में आ गया हो उसके बात देर रात को जब एडम के फैमिली वाले घर वापस आए तो उन्होंने देखा कि एडम खुन से लगपत पड़ा हुआ है उन्होंने देखा कि उसके रूम में एक कुटा पड़ा पर जैसे ही उसने बाकी फैमिली मेंबर्स को देखा वो गुसे से पागल हो गया और फिर कुछ ही पलों में वो बेहोशों कर नीचे गिर गया इस इंसिडेंट के बाद से एडम की हालत दिन पर दिन बहुत जादा खराब होती जा रही थी जब किसी भी डॉक्टर को कुछ स अबाही मचाने लगा ऐसा लग रहा था जैसी कि वो डीमन उसके अंदर आ गया है वो प्रिष्ट एडम को अपने साथ अंदर ले गए वहां अंदर बहुत सारी कबर बनी हुई थी और अंदर जाने के बाद तो एडम और जादा भयानों को गया वो हर तरफ तबाही मचाने लगा प्रिष्ट को ये तो समझा गया था किसके अंदर एक नहीं बलकी चार-चार डीमन्स ने कबजा कर लिया है और देखते ही देखते एडम उन प्रिष्ट के उपर भी हमला करने लगा उन प्रिष्ट ने काफी कोशिश की पर एडम को कुछ इन नहीं हो रहा था पर जाती जादा कमजोर महसुस कर रहा था लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं था कि उसके साथ क्या हुआ है पर थोड़े ही दिन बाद वो पूरी तरीके से ठीक हो गया और उसके बाद उसके साथ फिर कभी ऐसा किस्सा नहीं गटा एडम को भले ही कुछ याद नहीं था लेकिन उसके family members और उन प्रिष्ट ने जो देखा था उसे वो कभी भुला नहीं पाएंगे